बच्छो, एल्जेब्रा को गल मैंने क्लासेट का सरहं तक बताया था, आज एट से बताऊ रहा है, एट में एक गोश्चान रहा है, पहले इन लोगों को माटिप्लाइक का सस्केंट सिल्थी, अपी जो आंसर आएगा उस्ते इसको करेंगे, तो यहां पे x² प्लस x प्लस 1 इं प्लस 1 को गा और एंतुर स्का犋 है, उस्केंट का उस्केंट आएगा इं घट स्कार इंट स्कार इं Links प्लस 1 इंट स्कार इंट स्कार मिनस अ ठाएगा एब्यातनो स्कार टॉजिगे स frightening एट स्कीं अब इसने डाइकटू झाब्कें? एक प्लुस पू मननन इसने चिंड्गी संट्ग्राइए अब इसने लाइक हो एक्स कुआ होग हाड ऑफिया रहो होगा ह्थिर मैनने पर इसने न अलोगन हिसक्तने लिए मैनने सम्हान हां इसके साही मुझे, इसको multiply to look x to the power 4 plus x to the power 4 minus x to the power 4 plus 1 plus x square 1 2 to the power 4 minus x square plus 1 plus 1 into x to the power 4 minus x square plus 1 1 क्यादि देρέ चकड़ देर च्तप आप रएंग न्यादि देर च्तप आप आप रएंग? minus x4 plus x4 plus x4 minus x4 plus x square plus x to the power 4 minus x square plus 1 अब देखे, x to the power 6 minus रूकर गया x 4 minus x square x square plus x square minus x square मच कितना गया, x to the power 8 plus x to the power 4 plus 6 ये इसा आंसर रूकर इसा next question लेखिए, next question क्या है? using identity a plus b whole square है 157 square, 107 square था आपको whole square जिखा नहीं, question number nine, 107 square है हमको identity यूज करना है, ऐसी यह वे 107 into 107 दी लिखेंगे तो answer आएगा लेकिन आपको marks नहीं मिलेगा क्योंकि इसमें identity use करने के लिए instruct किया गया है तो आपको जैसी कहा गया वैसी करेंगे इसको उनको क्या लिखेंगे 100 प्लस 7 का square अब formula यूज करेंगे तो क्या होगा a square मतलब 100 का square प्लस 2ab मतलब 2 into 100 into 7 प्लस 7 square तो यह 1 0 0 0 0 प्लस 27 जा 14 उसके 2 0 प्लस 49 तो कितना answer हो गया 9 4 यह 9 हो गया add कर लेंगे यह हो गया 4 और फिर उसके बाद यह 4 फिर उसके बाद 1 1 इसी जांगे यह हम दो इस तरह से इसको add करके यह करके identity यूज करके पर रहेंगे सीधा भी करने पर answer आए लेकिन आपको identity यूज करने पिलिए का गया है next है आपको 124 into 160 आपको यहां भी identity रूज करने के लिखा गया question no.10 कितना है 124 कितना है 124 into 160 यह कैसी करेंगे इसको हम लोग ऐसे बिलिख सकते है 120 plus 4 और इसको लिख सकते है 120 minus 4 तो यह कितना है यह कितना है a plus b a minus b तो यह 120 का स्क्राइब माइनस 4 का स्क्राइब 1212 आप 144 उस पर 2 0 minus 16 minus करके answer लिखी इसको ऐसी करना है अगा दोनों को simply multiply करेंगे तो भी answer आएगा लेकिन आपको identity उस करने के लिए करा गया है अब देखिए यहां पर simplify question number 11 11 में खा गया है simplify करने के लिए 5x plus 5x plus 2y का whole square minus 2x plus 5y का whole square अब देखिए अगर मैं इसको a मान लो और इसको b मान लो तो a square minus b square a square minus b square का formule का होता है a plus b a plus b याने की 5x plus 2y plus 2x plus 5y यह होगा a plus b into a minus b a minus b क्या होगा 5x plus 2y minus 2x minus 5y तो यह क्या होजाएगा यह होजाएगा आपको 5x plus 2y plus 2x plus 5y यह होगा और यह कितना होगा 5x plus 2y minus 2x plus 5y यह होगा अब यह कितना होगा देखिए 5x plus 2x 7x यह होगा 7x यह होगा 7x और यह कितना होगा 5x minus 2x 3x यह होगा 2y plus 5y कितना होगा यह होगा 7y यह होगा 7x plus 7y और यह होगा 5x minus 2x 5x minus 2x 3x और 2y plus 5y 7y अब इन गोणो को जैसी आप मुल्टिप्लाइ करते है वैसी मुल्टिप्लाइ करते है यह होगा आपको यह होगा आपको 7x into 3x plus 7y plus 7y into 3x plus 7y अब इस कांसर कितना होगा यह होगा 7th إلى 21x2 square plus 7th들이 गार 49xy plus 7th T 지금 29x square यह झे भ्याव स्कांसर मुल्टिवरे रिवरे जाफ напр送दवरे एस कितना हो एस कितना होगा 150 plus 70, यह 70xy, 70xy plus 49y, बैसका answer इतना हो जाएगा, और अगर इसका value और इसका value निकालके minus करेंगे, तो भी इतना ही आना चाहिए, ठीक है, अभी देखिये, question number, using identity, find the value of 509, तो 12 सा मैं simply आपको लिख दता हूँ, 509 का square, इतना होगा, 500 plus 9 का whole square, आप इसको जैसी, इसको की है, इसी 12 को बनाएंगे, 9 के तरश से, 12, उसका 13, 13 आप कैसी करेंगे, आपने question number, हमने आपको solve गर करेंगे, question number 2 दिखाया था, 2 और 13, एक जैसी है, 13 जैसी है, x minus 1 by x equal to 13 दिया होगा है, तो square ही बोट साइड, यह दो मोट साइड स्कार करेंगे, तो x minus 1 by x का whole square equals to 13 square, इलो जाएगा, x square plus 1 by x square minus 2 x into 1 by x equals to 169, और यहां x x कर जाएगा, तो x square plus 1 by x square equals to 169 plus 2, तो x square plus 1 by x square equals to 171 हो जाएगा, 13 आप 2 के जैसी करेंगे, उसके बाद, algebraically, 1005 into 995, इसको क्या करेंगे 14 का, 1000 plus 5 और 1000 minus 5 करके, a square minus b square, जैसी question 10 किये हैं, वैसी बनाएगे, और last वादा simplify है, simplify मैं 14 का, 14 का लेके मैं करके बताता हूँ, 14, उसके बाद यह exercise मेरा कतम हो जाएगा, फिर हम लोग new lesson में कोई में जाएगे, बेके में पांसर रखेंगे, अभी हम लोग question number 15, 15 पे जाएगे, 4 into 3x plus 4y का 4 square, plus 12 into 3x plus 4y into 2x plus 5y plus 9 into 2x plus 5y का 4 square, यह question है, मैं इसको ऐसी निशक्ता हूँ, question number 15 है, मैं इसको निशक्ता हूँ, 2 into 3x plus 4y का 4 square, और इसको मैं निशक्ता हूँ, 3 into 2x plus 5y का 4 square, और मैं इसको निशक्ता हूँ, 2 into 2 into 3x plus 4y into 3 into 2x plus 5y, अभी है, 2 into 4 square 12, 12 into 3x plus 4y, 2x plus 5y हो गया, तो यह हो गया मैरा a, यह हो गया मैरा a, और यह हो गया मैरा b, और यह हो गया 2ab, यानि कि यह formula कुम सा हो गया, a plus b का whole square, मतलब यहां पर मैरा a, यह है, तो 2 into 3x plus 4y का plus यह a और यह b, plus 3 into 2x plus 5y, इन दोनों का whole square, यह हो का मैरा, अब मैं यहां पर क्या कहूंगे इसको simplify का होगा, तो यह हो जागा 6x plus 8y plus 6x plus 15y, यह हो गया, इसका xy, यानि कि यह हो जागा 6 plus 6, 12x plus 8 plus 15y, 23y, अब इसका whole square, इसका whole square आप इढालेंगे, तो 112x का square plus 23y का square, plus 2 into 12x plus 23y, इसको calculation करके आप दीदेंगे इसका answer आजाएगा, तो यह chapter यहां खतम होता है, फिर next हम लोग आजी करेंगे, thank you.